इसमें क्या करना है आपको ना इस वाली value को यह जो 2 की उपपर power में नजर आ रहा है ये इसको T मानना है इतना याद रखना पड़ेगा इस question के बारे में यह जो power 2 raise to the power 2 power x को आपने क्या मानना है टी मानना है अब टी मान तो लिया है तो डिफ्रेंशेशन करना पड़ेगा डिफ्रेंशेशन कैसे करोगे इसका कोई बच्चेस में दौन साफ लॉग अप्लाई करके करते हैं गलत नहीं है ठीक है लेकिन जुरत नहीं है आप इसको अपने मन में ए रीड करो यह है क्योंकि य यहाँ पर x का कोई function है तो आप अपने मन में इसको x रीड करोगे पूरे x को तो अब यह derivative बन जाता है a to the power x वाला derivative integration नहीं और a to the power x derivative होता है a to the power x into log a यह होता है इसका differentiation तो मैं देखो अप्लाई ज़रता हूं यह a है और यह x है तो a to the power x का पहले a to the power x into log a a मेरा यही वाला है 2 यह हो गया लेकिन जिसको आप अपने मन में x रीड कर रहे हो वो x नहीं है वो तो 2 raise to the power x है तो chain rule क्या कहता है वह आप इसको x रीड करके derivative किसका निकाल रहे हो a to the power x का निकाल दिया है लेकिन इसका भी तो करना है लग से अब इसका करो अब इसको अप अब मैं आपको बोलूँगा integration में वाफिस जाओ आपका integration यह वाफिस आ गया है यह वाला 2 कुछ नहीं करना है ऐसी लिखना है इस पूरी को क्या माला है तो t यहां पर लिखना है ठीक है और जो यह दो आप देख रहे हो ना साथ में और dx आप देख रहे हो देखो यहां पर करनी है कि दीटी अपाउन लॉग टू का और हमें यह परिशान नहीं करेगा यह तो भार ले जाना चाहिए अब आप मेरे को ए टूदी पावर एक्स वाला integration बता हो अगरी आदिए ए टूदी पावर एक्स अपाउन लॉग ए और इन्टू यह लॉग टू का होल इस एड़ प्लस सी इसमें टी को जरूर रिकॉल कर ले ना फाइनल आंसर टू रेस्टू दी पावर टू पावर रेस्टू एक्स और यहां पर यह बन जाएगा लॉग टू का होल क्यूब प्लस सी यह आपका फाइनल आंसर हुआ खोड़ा अलग हट के पूश्यन है लेकिन एंट इसमें प्रिंट की प्रिंट किया लोग पता नहीं है रहा कुछ कह रहे हैं कि इंटिकेशन ही लेकिन हैं इसमें है तो इसमें कर भी रहे है करने के पाद बेस नहीं होगा कभी आएगी ना तो कभी बेस नहीं होगा यह कहीं भी तो थोड़ा सा ट्रीकी यह याद रखना प्रेट्स कर लेना स्कूर्शन को तूग की जगा कोई भी नंबर आ सकता है आंसर सेम रहेगा इसको टीम आनना है इसके यह बाकी के तीन ओ आगे चलते हैं एक आपने प्रॉब्लम टिक की हुई है इसमें कॉश्चन नमबर 20 बेच पॉश्चन नमबर 20 है एक्स प्लस वन एक्स लॉग एक्स एक्स डी एक्स राइट यह कॉश्चन इसको टीम आनो ना इसका derivative यह पढ़ा हुआ देखो पूरा देखो एक्स एक्स को टी ले लिया differentiation कैसे करोगे इसका यह बताओ सिर्फ कैसे करोगे बताओ करना नहीं इसका करो एक्स का कर लिया चलो बान तो एक्स का नहीं किया अभी प्लस लगाओ अभी एक्स का मत करना अभी इसका तो बहुत एक्स ही रहता है ब्रैकेट को यह पर क्लोज करो यहां डी एक्स आएगा यहां डी टी आएगा अब आप देखो इसमें से क्या कमन दिख रहा है लेटे तो अदर बचे गा बन प्लस एक्स डी एक्स जीटी अब मैं आपको बोलूँगा वापिस का है अब चीयरा कैसे होता है और लुए बच्छी लोगट ही का बहुत सारे बच्चे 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 वख करना बहुत सारे बच्चे एक जंडि जल्दी बिपास तैंटी को और में कि ओ सांते जोगया को जो गया किसा हां और Peach at States उंडी कि अब शुरुआ कर दिश्य कर नहीं हमें लॉटी बार जाएगा इंटीग्रेशन के अंदर रहेगा तो वन का इंटीग्रेशन बोलो एक्स नहीं चल रहे देखो सारा तो वन का तो खाली बन बचा है वन का फिर से कड़ों एंटीकिरेशन है वन कटी हो गया एंड अब लास में प्लस यह आपका अंसर है इसमें जितने टी नजर आ रहे हैं सब को यह पूट करके छोड़ ले ना अंसर यह पूट करके छोड़ दो 23rd भी देखो भई ओके बती उपर का कोश्चन कोश्चन रफ कर रहा हूं उपर है 2x dx छिक है 2x के साथ dx है नीचे है x square प्लस 1 और x square प्लस 2 इस बात बताओ यह 2x आपको नजर आ रहा है प्लस 1 अब कॉश्चन कौन सी फाम में जा रहा है अब यह पार्चल का एक्शन में जा रहा है एक मार पार्शल प्लस 1 और प्लस 2 पहला पार्शल प्लस 1 और प्लस 2 पहला पार्शल फैक्शन से बोलो क्या लिखना है और इसमें पूटकर दो यह माइनस 1 फ्लस 2 कितना हो गया वान हो गया ना एंग वन पॉन फ्लस अन पहला पार्शल प्लस 1 पहला पार्शल प्लस में प्लस इन दोनों को अलग करना सीखना है यह जो फ्रैक्शन होती है यह इसके पार्शल ही बनाए गई है तो इनको पार्शल फ्रैक्शन बोला जाता है कैसे बनाना है आपको इसको अलग करना है तो इसको अलग कर लिए आपने यह रहा इसके उपर वह नंबर ढून रहे होगे क्या इक हो में यहां पर यहां से टी की वैल्यों निगालो मैंने निगालनी है उस माइनस वन को यहां रखो दूसरे वाले ब्रैकेट नहीं हो गया तो वन अपॉन वन यह वैल्ली वन हो गया अब टी प्लस टू को अलग कर दिया इसके उपर पता नहीं चल रहा है क्या आएगा वै इसी बता रहा हूं यह पारशल प्लस टेक्शं देखो मैं डारेक्ट निगालों अ इसको इसकोahl को प्लस impertis ढुक्ण भाशल ये तीन प्ल्स टीके इसके लिए मुझे partial fraction चाहिए है ना इसके उपर क्या आएगा मुझे नहीं पता तो मैंने पहले क्या लिखा x-1 लिखा x की value इसमें से निकालो minus 1 upon 4 आ रही है वैसे बन आएगी न value 1 यहां put कर लो 1 यहां put कर लो रफ्टे पर use कर लो चाहो तो 1 plus 3 4 और 1 minus 2 minus 1 1 upon minus 4 अब बताओ इसके उपर क्या आएगा x plus 3 के उपर x की value इसमें से निकालो minus 3 यहां भी रख दो यह तो हो गया 1 upon minus 4 और minus 3 minus 2 minus 5 यह हो गया minus minus plus हो गया ना plus 1 upon 20 इसके साथ आएगा यहां पे यह हो गया और अच्छी तीसरा कर लो लगा कोई नहीं पूछता कोई टीचर नहीं पूछता ही कि यह कैसे निकले हैं हमें कोई जुरतिये बताने हैं हां आपको लगता भी मैं ऐसे नहीं कर पाता हूं मुझ तो ABC लिखके अच्छा लगता है तो ऐसे कर लो चलो अब आगे आजो इसका क्या करना है बोलो अभी दो फिर्फे लिए पाज़िए लोग टी प्लस वन माइनस लॉग यह वन अपन टी प्लस वन टी यह वन अपन टी प्लस टू टी पहले वाले का इंटीग्रेशन हो जाएगा लॉग टी प्लस वन किया गले सकते हो क्या है आई यह लॉग को एक लॉग पना सकते हो क्या है अगया बोलो लोग क्या प्लस वन अपन टी प्लस टू प्लस टी को रिकॉल करना मत बूल जाना था क्लोग में बनाना कोई कंबल सरी नहीं होता है मर्जी उप्यार वच्छे के अपने हैं यह हो गया आपका 23rd त्निया के अपने ती पुट नहीं के आपको अपने का इसी में इसे लगाएगा अपाउन एकस्ट्क्वार श्क्मार कुकि इसमें आपको ए ओर भी लिखने वडेंगें उपर लीए ले ले हो और इसका partial fraction आएगा cx plus d upon x square plus 2 अब आप x की value इसमें 4 value put करोंगे एक बार 0 ले लो फिर 1 ले लो फिर 2 ले लो फिर minus 1 ले लो और a b c d में चार equation frame करने पड़ेंगी हो जाएगा लेकिन बहुत नेंदी पड़ने वाद है इसमें से नहीं है इसमें नहीं है बोलो इसमें कुछ है क्या यह question ऐसे भी आता है मुखको बताता हूं equal to में यहां पर answer लिखावा होता है a log a plus b into a plus b ऐसे answer लिखावा होता है मैं बता रहा हूं मतलब आपको यह तो हम कर रहेंगे integrate और फिर आप से पूछते हैं a की value बताओ b की value बताओ c को चलो यह question ऐसे भी आता है तो यह जही लेविल के question तो लेकिन हम नॉमल वे में करेंगे हैं तो जही के वाले में कुछ पता नहीं है इसका derivative obvious है यह नहीं है आप चेक कर लो भई 4x का तो 4x होना चाहिए तो 3x है और यहां पे भी यह match तो कर रहा है बस यह 4x नहीं मैच कर रहा है एक चीज़ मैच कर रही है एक मैच नहीं कर रही है तो इसको 4x बना सकते हैं क्या कर दो मैं इसमें 8x प्लस मैनस कर दिया इसमें की एक प्लस कर दिया इसको ऐसी रहने दिया एक एक माइनस कर दिया बालेंस बना के चल रहे हैं बेश को यहीं पर अलग अलग कर दिया ठीक है एक एक प्लस कर दिया एक एक मैनस कर दिया डेरिवेटिव बन गया इसका आंसर मेरे को डेरिट बोल दो लॉग 4 एक प्लस 5 ए माइनस एक अब रह गया यह इसमें इस एक को अपॉन में लाएंगे क्योंकि यह माइनस पावर है यह ना तो जब यह अपॉन में आएगा तो 5 के नीचे आजाएगा यहां पे फिर एल्चेम लेके वो यहां पे आएगा और एल्चेम वाला पार्ट यहा लिखने जा रहा हूँ एक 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 पहले से है एक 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 सपॉन में आया एल्चेम आया उपर चला गया एक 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 वो आ गया अब यहां बताओ यहां पर क्या आया होगा एल्चेम लेने के बाद 4e2x plus 5 यह आता है समय में ओके इन नौनों को multiply करके बोल दो लिग दो e2x, यहीं पे लिग दो पिर से बता हूँ क्या किया है मैंने आप सुनो मैंने जो step दिखाई नहीं आपको इसको e x को upon में लिखा 5 के नीचे, imagine करो यह यहां से अड़ गया, नीचे ऐसे आ गया ऐसे आ गया, फिर यह LCM लेके यहां पे आया और यह उपर चला गया तो वह step मैंने ऐसे लिख दिया चेक करो, इसका derivative उपर है कोई कमी है थोड़ी सी कमी है, पूरी करने आपको दुबारा चेक करो इसका derivative बोलो बोलो मैं लिखूंगे यहां पे 4 का तो 4 बोलो, E2X का बोलो E2X 2X का into 2 चेनलू लगाओगे न, 5 का 0, अब बता उपर क्या होना चाहिए 8E2X होना चाहिए खाली 8 की तो कमी है, कोई बात नी पूरी कर लेके हैं, 8 डिवाइट 8 multiply, अब इसका answer बोलो 1 upon 8 log of this, और यह log of this पहली आचाहिए हाँ, चगड़ा कोईशन है यह है इसमें अब बताव, एंचाइडी में के पिशादरना कोईशन दे रखते हैं अब यह आ गया है, तो यह 1% probability है, तो हो जाएगा बच्चों से यार मत तुम्हें दूंगा लाके पता है, मैं गलतीस यह ना, बस एक बार बैक से निगल गई यार वो गर पे, और इसमें बड़ी मिश्क होगी मुझसे यार वो डन हो गया वह यह आप यह आप यह अट लीस्ट वरक्षीट तो कर लो च्रक्षीट में वराइटे मिल जाएगी आपको प्राटिस के लिए इसमें से को कोशन को आएगा नहीं आगा मैं भी नहीं आए लेकिन प्राटिस तो होगी ना कर लो कोई बाद भीज़े कर दो 5-5-6-6 भी करते हो डेली के तो भी जाएगा का इंटीकेशन तो घथा होचुका है मैं तो वह शेयर कर आप ले रहा हो ना हमने तो लाग ख्राप में चाहिए साएड इया बांडेट कर लिया था तो अभी पहले वह कर लेते हैं अब ही पहले वह कर लेते हैं अब हो गया चलिए लिए कर लेते हैं प्रोडीशर सब्सक्राइब प्रोडीशर सब्सक्राइब कर दिमांड कर ध्यान रखेंगे हमेशा एक डिक्रीजिंग कर वहता है कुछ इस तरह से एक्स एक्स पर जनरली नंबर ओफ यूनिट्स ली जाती है इन फैक्ट आप चेंज कर सकते हो लेकिन रिकमेंड़ नहीं होता नंबर ओफ यूनिट्स और यहां वाई एक्स पर प्राइज पर यूनिट्स मिलिया जाता है कि डिक्रीजिंग क्यों है क्यों घटावा जा रहा है जैसे जैसे प्राइज बढ़ता जाएगा जैसे जैसे प्राइज उपर जाता जाएगा नंबर ओफ यूनिट्स जीरो जैसे ये प्राइज कैसा है यहां पर यहां कट कर रहा है तो यह ऐसा प्राइज है किसी को मोड़ डेगा कि यहां पर कोई भी कस्टुमर इस यूनिट को परचेस करने के लिए तयार नहीं है यह ऐसा price है, number of units कितनी है, zero है, जैसे जैसे price कम होता जा रहा है, number of units बढ़ती जा रहे हैं, consumer suspect होने पर माल ज्यादा खरीदने की कोशिश कर रहा है, इसलिए हमेशा जो होता है, demand कर decreasing होता है, यह zero है, और suppose करो यहाँ पे एक perpendicular drop कर लिया है, यह मान लेते हैं, आपका x not कर दे, x not है, तो zero से x not तक, जितनी भी units खरीदी जाती हैं, तो यह उनका price होता है, यह जो area है, यह area price of units from x2 या zero to x not, तो यह जितना area होता है, x not, जितनी भी number of units purchase की गई है, यह पूरा area उसका price होता है, demand कर्व, supply कर्व, generally supply कर्व increasing होता है, ऐसा क्यों, यह supplier का कर्व होता है, यह customer का कर्व नहीं है, यह supplier का कर्व नहीं है, यह supplier का कर्व, यह ऐसी number of units है, जब यह कर vertical y-axis को cut कर रहा है, तो यह ऐसी number of units है, जहां पे कोई भी supplier माल बेशने को तयार नहीं है, क्योंकि यह काफे कम units है, जैसे जैसे आपकी price बढ़ती चली जाती है, वैसे वैसे supplier जादा बेशने की कोशिश करता है, तो इसलिए, यहां से price बढ़ता जा रहा है, यहां price per unit है, और यहां पे number of units है, अगर हम यहां पे, जैसे मैंने यहां पे draw किया perpendicular, अगर हम यहां पे perpendicular draw कर लेते हैं, लेट से यह x knot है, तो यह x knot unit बेचने पर supplier को कितना पैसा मिलेगा, यह वो area होता है, यह जो total area है, यह वाला, यह price है of x knot unit sold करने पर, ठीक है, तो supply curve हमेशा increasing होता है, बढ़ता वाज आता है उपर, और demand curve हमेशा decreasing मीचे की जरह पर, अब हम जब इन दौनों को एक ही graph paper पे draw करते हैं, तो जगा बचिए मेरे फ़क्स, यहां आ जाए गाए, यहां आपका demand curve हो गया, यह आपका supply curve हो गया, p is equals to dx and p is equals to c, ठीक है, supply here, c, s लिख देता हूँ, यह दौनों curve जहां, जिस point पे cut करते हैं, यह equilibrium point होता है, इसको हम denote करते हैं generally, xe, pe से, मतब्द x units equilibrium, यह वो units हैं, जहां पे supplier अपना माल बेजने को तयार है, और इस price पे customer माल खरीदने को तयार है, यहां से हमने एक perpendicular मीचे drop कर लिया, तो यह xe पर मीच करेगा, एक perpendicular हमने यहां से draw कर लिया यह, तो यह यहां पे pe units पर, pe पर cut करेगा, अब इस line के, यह horizontal line के लाएगी, इस line के उपर का यह जितना भी area है, यह consumer का प्लग, ऐसा क्योंग? क्योंकि market में ऐसे भी तो customers हैं, जो इस price से उपर price पे खरीदने को तयार हैं, तो यह जो इस price से उपर price करने को तयार customers हैं, यह उनका consumer surplus हैं, और इस price से नीचे के price पे माल बेचने को कुछ producer तयार हैं, इस price से नीचे प्राइस पर, तो इसका मतलब यह जो है, यह वाला, यह है consumer surplus, और जो नीचे वाला area है, तो मैं इसको tilt-shade कर देता हूं, यह है आपका producer surplus, अगर आपको consumer surplus निकालना है, तो आप देखो, आप इस curve के नीचे का area निकाल रहे हूं, ठीक है, उसकी integration की limits क्या होंगे अब बताओ, इस curve के नीचे का यह सारा area चाहिए, जीरो lower limit, एक्सी आपकी upper limit, और आप इस curve को integrate करोंगे, किस curve को, demand curve को, तो सोचो, यह पूरा area आजाएगा, लेकिन consumer surplus तो सिर्फ इतना area है, आपको कितना area minus करना पड़ेगा, यह rectangle जो बनावा है, इतना area minus करना पड़ेगा, है ना, और rectangle के area आप simply निकाल सकते हो, length into breadth पे, तो इसी लिए, यह note कर लिया, तो मेरे को बताओ, पड़ोश अरब आज साधियते है, जान भी जान भी बताओ, यह अगर आपने सब्सक्राइब, तो मैं यह वाला यह वाला अगफ कर देंगा, आप consumer surplus निकालने के लिए, जब आप बुक में देखते हो, जो formula दिया होता है, वो क्या दिया है, जीरो से लेकर, xe, जो equilibrium point की number of units है, वहाँ तक का integration, किस curve का integration होना है, बताओ, demand curve का, with respect to x होना है, लेकिन जब demand curve को integrate करोगे, 0 से xe point के बीच में, तो यह पूरा area आजाता है, अब पूरा नहीं चाहिए, उस rectangle के area को minus किया जाता है, rectangle के area आप simple लिगा सकते हो, length into breadth से, मतलब xe multiply p, यह होगया आपका consumer surplus, और अगर producer surplus निकालना ह है, वो यह वाला area है, तिर्फ इतना, जो rectangle के अंदर है, थोड़ा सा, है ना, rectangle के भी अंदर है, तो rectangle का area पहले निकाल लेते हैं, rectangle का area xe into p, अब इस rectangle के area में से कितना area minus होगा, बताओ, integration of यह वाला curve, क्योंकि जब आप इस curve के नीचे का निकल रहा होगा, जो इसकी boundary से छूके नीचे आ रहा होगा, तो आप इसमें से minus कर दोगी, यह वाला तो minus कर मैं है, सोचो आपको, तो आपको यह बच्चे का producer surplus, तो 0 से xe naught तक supply function का integration, market surplus क्या होता है, consumer surplus, market surplus क्या होता है, market surplus क्या होता है, market surplus, consumer surplus और producer surplus का sum होता है, लिख लो, knowledge के लिए, कहीं पूछे का तो ठीक है नहीं, तो कोई बात में, market surplus is equals to, market कितने surplus में, market का मतलब है, consumer और producer दोनो, so market surplus में, consumer surplus plus producer surplus, दोनों को add करके निकले, मतलब यह complete area, यह पूरा area, यह market surplus, अब कोई doubt है, तो पूछो करना, इसके question इस्टार्ट करणा, तो clear है, producer surplus, और कैसे हम इसमें से यह minus कर रहें, इसमें से यह वाला क्यों minus कर रहें हैं, मैं आपको फिल से बताता हूँ, producer surplus, देखो, producer surplus सिर्फ यह नीचे का इसना area है, मैं इसको डार कर देता हूँ, यह वाला area है, horizontal line, और supply curve के बीच का area, इस area को निखालने के लिए हमने क्या किया, हमने पहले इस पूरे rectangle का area निकाला, rectangle का area length into breadth से निखाला, length हो गई xy, breadth हो गई p, देखो, यह आगए, इतना clear हो गया पहले बताऊ, step by step चलेंगे फिल, अब rectangle के area में से minus करना है मुझे यह वाला area, जो इस curve के नीचे का area है, अब इस area को निकालने के लिए क्या करेंगे, यह देखेंगे इस area की चछत क्या है उपर, जब यह area अपनी चछत देखेगा उपर, तो यह वाला curve जा रहा होगा, यह देखो, just immediate उपर की जो roof है, वो यह यह वाला curve होगा, अगर हम इस curve को integration में डाल दे, supply curve है देखो ही है, अब limit कहां से कहां तक रखें, integration में तो डाल दिया, limit रखो भी 0 से लेकर इस line curve और यह xe है, तो 0 से लेकर xe तक, अगर हम इस supply curve को integrate करते हैं, तो supply curve का integration हमें यह area calculate करके देगा, और अब उसी area को minus कर देंगे rectangle के लिए अगर जानवी कुछ पूछ रहे हैं बताओ, चुछ हो गया clear, हो गया clear, तो start करते हैं कोशन यह आप note कर लेना, और market surplus जो होता है, वो आपका producer surplus और consumer surplus का sum होता है, चलो जी, इसका question जरूर आएगा, hopefully three number में आना चाहिए, लिखें question होई, the demand and supply functions, the demand and supply functions, for a commodity R, for a commodity R, मतब demand or supply function दिये वेंकि इसी commodity के, आप ते कलो demand function है, P is equals to small p है, x square minus 6x plus 16 and यह demand function हो गया, पहले बादा, and P is equals to, हाँ, यह demand function है, and P is equals to, 1 by 3x square, यह supply function, plus 4 by 3x, plus 4 respectively, इसका मतब पहले बादा दिमांद पुक्शन है, दूसरा बादा प्लादा, supply function, इसका मतब पहले बादा बादा पुक्शन है, find, find each of the following, assuming, find each of the following, assuming x less than or equals to 5, मतब जो x की value है, वो 5 यह 5 से कम रखने है, तो equilibrium point देरिया नोने हैं मेरी, अब आप लेख लो find number 1, the equilibrium point, नहीं, इसका मतब ही equilibrium point नहीं है, वो तो आपको निकालना पड़ेगी, यह number 5 unit तक maximum खरीदिया बेची जाते हैं, जो भी commodity है, तो एक तो आपको निकालना है पहले equilibrium point, xc और p e की value, दूसरा consumer surplus at equilibrium point, तो आप पहला पार्ट सॉल को रोगे पहला पार्ट सॉल होगा, तो अभी बाखी के 200 होगे, क्या करना है बताओ, equilibrium point के लिए, supply और demand function equal होने चाहिए, तो आज साफिर से बोलना वेटा, नहीं समय की पाया, तो आज सिर्फ दिमांड फंक्शन इस बिल्कुल, demand function supply function को equate कर दो, मतलब यह और यह equate करके, मुझे फटा-फट सेक्स की वेले निकाल के दिखा देगा, तो इस algebra बनेगी, quadratic बन सकती है, 2 और 9, तो 9 पो reject हो गया, 500 पले नहीं है, तो 2 होगे है, इस equation को आप जैसे मर्जी solve करो, अपनी अपनी सप्की मर्जी होती है, लेकिन सारी terms को एक तरफ shift तरो फैले, तभी terms एक तरफ आजानी चाहिए, x square में से जैसे ना, 1 by 3 x square minus हो गए, तो यह 2 by 3 x square बचे, minus 6 x में minus 4 by 3 add हो गया, minus 6 minus 4 by 3, minus के 22 upon 3 हो गए, और 16 में से 4 minus हुआ, 12 बचा, सबको 3 से multiply और 2 से divide कर दो, यह पहले 3 से multiply कर दो, चलो, यह बन गई equation, अब सबको 2 से divide कर दो, खुड़ा छोटा हो जाएगे ने, पॉर्टिक पर यह, अब इसमें लगाओ, splitting the middle term, 18 के 2 factor सोचो, जिससे 11 आजाए, plus करने पर आजाए, बढ़े असान है, 2 और 9, तो splitting the middle term से, X की value 9, reject करो, क्योंकि X maximum 5 तक जा सकता है, बढ़े, अब बताओ, equilibrium point कैसे लिखा जाएगा, यह तो X है ना, यहाँ पूट कर सकते हो, यहाँ भी कर सकते हो, दोनों जगा से price same आए, सबी तो बुलेंगा equilibrium point, तो यहाँ पूट कर लो, consumers or plus, आपको यहाँ पर लिखना है, एक्ट्विली ब्रियम point is equals to, 2,8, ऐसे answer लिखना है, यह first part का answer है, तो पहले तो फ़र्स पार्ट में तो equilibrium point का रप्लेक किया, X की value कहीं भी बूट कर सकते हो, यहाँ भी कर सकते हो, यहाँ भी कर सकते हो, दोनों जगा से price same आए, 9 को reject किया, क्योंकि question में मैंशन, X maximum 5 वादी हो सकते हैं, शुबरम consumer surplus का integration बोलो ज़ला, हाँ, उस integration बनेगा न, उसके लिए तो एक, बोलो, नहीं पहले integration के अंदर क्या है, पहले बोलो, अब लिमिट बोलो पहले को फिर हाँ बोलो क्या लिए, 0 से 2, अब इसमें से ही rectangle के रिया माइनस करना है, rectangle के रिया, यही लेंथ और यही ब्रेक्ट, 2 into 8, यानि 16, बस अब solve कर लो इसको, x cube by 3, 6 के साथ x का x square by 2, 16 का 16x, lower 0, upper 2 और minus 16, simplify कर लो, ध्यान से करना बस, 8 upon 3, यहां पर दो रखोगे, 4 into 3, 12 plus 32, और 0 पर सारे 0 हो रहे हैं, और यह minus 16, 32 में से 28 minus करो, 4 बचे, 4 की अब 12 plus 8, 20 upon 3, consumer surplus, 40 upon, यही हा रहे है, यह है रहे हैं, यह रहे हैं जी, consumer surplus, यह रहे हैं लिमिट में 2 के साथ 0 क्यू ले हैं, आपकी देखो, जो equilibrium point होता हैं न, यह 0 मैंने क्यू लिया, मैं आपको बताता हूं, आपका जो भी demand function होगा, इसका जब कर बनेगा, तो कुछ ऐसे आ रहा हो, वही 0 unit से नीचे तो यूनिट जाएं नहीं सकती, तो 0 से लेकर कहां तक, इक किपरिणम point 2 तक, यहां से एक perpendicular यह draw ती है, यह वाला आपका consumer surplus, यह वाला area, तो इसको निकालने के लिए क्या करना हैं हमने, 0 से unit start होई, जीरो से कहां तक, वही 2 unit तक, तो 0 और 2 तक जितनी units बेची जाएंगी, उसका consumer surplus निकालो, तो यह वाला area निकालना है, तो start 0 से ही होगा इसमें हमेंशा, और यह आपका equilibrium point का x coordinate है, यह equilibrium point है ना, उसका यह x coordinate यहां पे लिए है, y coordinate यहां पे होगा 8, जो इस तरफ होगा, यह 8 होगा, पे यह निकालो जग्दी से, तो एस्वीट से कर लो भई, यह जैसे 20 अपान टीन लिखा है, यूनिट्स क्या होंगी या कुछ होंगी या नहीं होंगी, रुपीज, दो यूनिट का आपने प्राइज निकाल दिया, यूनिट्स का आपने प्राइज निकाल दिया, कोई मार्च भटते वाचे तो यहां भी छोड़ोगे, अच्छा हाँ, वो हैं कोईशन, वो जेकेट अगराद भूक में भी हैं, ठीक है, वाजबाद लेक्या होंगा, फेले पंक्षिन बनेगा उसने, पूरा, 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 टैंगल के एरिया आएगा, और उसमें जीरो से लेके टू तक सप्लाई फंक्षिन कांटिगेशन करना है, इसका, 40 by 9 आ रहा है, नहीं नहीं, चेक करो एक बार देखो, देखो ये तो आपका, 16 हो गया, एकस्क्वार कांटिगेशन, एकस्क्वार बाई 3, एकस्क्वार नाइन कर लो, त्री पहले से, एकस्क्वार बाई 2, तो 4 बाई 3 के साथ आ गया, एकस्क्वार बाई 2, और 4 का 4x हो गया, लिमिट पुट करते हैं, चलो इसके अंदर, 3 हो गया यह तू का स्क्वार 4 4 इन 2 2 8 बाइ 3 और यह 8 हो गया अच्छा जीरो पे तो सारी 0 जाएंगे तो छोड़ो यह रह गया इसको फर्दर सॉल करो 16 माइनस इन सब का इसम ले लो पहले एक साथ 9 एसम आठ प्लस 24 और प्लस 22 इतने हो गए असी और दो 104 अपॉन 9 हो गए न यह एक सो चार अपॉन 9 हो गए यह सारे प्लस करके अब इसका इसम ले लो 169 जा 144 144 में से 104 माइनस कर दो रह गए 40 अपॉन 9 प्लस नेक्स्स कॉशन लिखो अबस वुचे का डिगे रात और वो जुशन लिखो लिखो लगए दिमांद फंक्शन पॉर अपॉर अपॉर फोल्छ लगए को लुचिन है इसबगए अबस पॉर जख लगए विखो लोगए इसब कॉर्छ नेकर अपॉर श्रो गए दिमांड फंक्शन है किसी कॉमोडिटी का लिख लेना है स्मॉल पी से दिनोड करना है और यह हां प्राइस पर यूनिट मतलब अगर एक्स उनिट्स खरीदी जाती है तो इतने प्राइस पे कस्टूमर एक्स उनिट्स करीदने को तयार है तो पी सिपोल स्वें टूंटीए क्स्ट इस पार यह दिमांड फंक्शन मा अनुन पॉलिस बनाते हैं फुन्ती एक्स नहीं है सॉरी बई ट्वंटी एक्स काद देना 20 में से 20 माईनस 4 x इस पार इंड अगर जिनल कॉस्ट and the marginal cost is equals to mc is equals to 2x plus 6 marginal cost is my 2x plus 6 find the consumer surplus at the sales level x0 find consumer surplus at sales level x0 where profit is maximized where profit is maximized where profit is maximized where profit is maximized यहाँ पे आपका integration के साथ differentiation को mix कर दिया गया application of derivatives भी आगया पुराना बना profit को maximum करने के लिए आपको profit का function पहले तो चाहिए होगा profit का function जब आ जाएगा तो उसको differentiate करके उसको maximum करना पड़ेगा पहले एक बार वो पूरा process दोरा लेते हैं सबसे पहला आप मेरे को यह बताओ marginal cost होती है dc upon dx cost का derivative with respect to x होती है जो यह दिया हुआ है अब अगर यह dc upon dx यह दिया हुआ है और मुझे सी निकालना है मुझे सी निकालना है तो derivative का मुझे यह d by dx काटना होगा और derivative को काटने के लिए बना है anti-derivative जिसको आप बोलते हो integration तो इसलिए आप क्या करोगे दौनों साइट पे ऐसे integration का साइं डावगे तो यह आगे है जिसने derivative को cancel करके क्या बना दिया है यहाँ पे c बना दिया अब रही बात यहाँ पर आजाओ 2 के साथ x का integration x square upon 2 simple way में करूँगा मैं और 6 के साथ 6x and plus k k यहाँ कोई भी constant हो सकता है तो यह आपका 2 से 2 cancel हो गया आपका c जो है cost function यह आगे कितना clear अच्छा यह demand function है demand function से आप revenue निकाल सकते हो कैसे निकालते हैं बताओ multiply x कर दो p को multiply x कर दो revenue हो आगे आपका 20x minus 4x cube यह revenue हो गया profit कैसे होता प्रॉफिट कैसे आता है इंट्व डिमांड function x कर दिया यह एक यूनिट की cost price है समझो यह एक यूनिट का इतना price है तो एक यूनिट का कितना price होगा इंट्व एक्स कर दिया तो प्रॉफिट आए revenue मतलब x यूनिट बेचने पर इतना पैसा आता है और आपकी जो costing है वो एतनी है एक्स यूनिट की तो उसके profit कितना हुआ profit is equals to let's say capital P revenue minus cost अब revenue है 20x minus 4x cube minus cost function कर दो x square minus 6x minus k यह आपका profit function किसी भी function को maximum या minimum करना हो अगर किसी भी function को कोई भी चीज़ है maximum करना है minimum करना है दौन में से कोई एक बात करनी होगी तो आपको इसका differentiation करना पड़ता है ठीक है इसका differentiation बोलो profit का with respect to x यहां से बोलो 20 minus 12x square minus 2x minus 6 और k का 0 अब जो differentiation हो गया इसको यहीं पे 0 से equate कर लिया जाए क्या बनी equation minus 12x square minus 2x और 20 में से 6 minus कर दो प्लस का 14 इक्वल टू जीरो इसको minus 2 से divide कर रहा हूं है ताकि यह plus हो जाए तब यह फिर से बन गई है quadratic equation splitting the middle town 7 और 6 को multiply करके एक लाना है आ जाएगा 7 और 6 उसे हो जाएंगे अच्छा प्लस का x चाहिए तो minus 6x plus 7 है यह split होगे middle town एक factor आएगा इसका 6x common ले लो x minus 1 7 common ले लो x minus 1 अब x की value आएगी एक तो 1 highlight करो और एक value आएगी minus 7 by 6 reject हो गई number of units का भी negative नहीं हो सकते तो दोनों consider करेंगे अब यह बताओ आपको कहते पता कि x is equal to 1 पे profit maximum ही होगा minimum भी तो सब्सक्राइब याद करके बताओ क्या करें अगर इस profit को maximum दिखाना है तो इसका differentiation दुबारा से होगा जिसको आप बोलोगे second derivative d square p upon dx square इसका differentiation बोलो 0 छोड़ो इसका बोलो माइनस 24 x और इसका माइनस 2 इसमें यहां पर x के place पर one put कर दो माइनस 26 x को one जब रखा negative answer positive answer negative answer का मतलब है profit maximum positive आता तो minimum है अब यहां पर statement डालोगे axis equals to one पे profit is maximum यह पूरी की पूरी यहां से mc से लेकर यहां तक यह आपकी पूरी application of derivative का रही है मतलब फोड़ा सा integration भी आया उसके बाद differentiation दिया है में differentiation ता अब हो गया question solve अब आपका axis equals to one unit पे profit maximum है इस लेविल पे आपको निकालना है consumer surplus अब निकाल लोगे consumer surplus अभी question पूरा सॉल नहीं हुआ ना अब मेरे को बोलो consumer surplus के लिए का लिखना है मेरे को कट तो मेरा नहीं लिमिट बोलो सबसे पहले अब नहीं जीरो टुवान जीरो लिमिट और अपर लिमिट यहां पर कॉंसा function आएगा demand function 20-4 x square integration इसमें से rectangle का area minus करेंगे अब इसमें बता दो अगर x की value 1 है तो p कितना है नहीं demand function का ही तो होगा integration वो तो revenue हो जाएगा फिर x multiply करोड़े अब इसको सिंप्लिफाय करके फाइन रांदर चेक्ट रहो consumer surplus निगालने के लिए उस लेविल तक कौंशना पड़ा जिस लेविल पर प्रॉफिट मैक्सिमम था और प्रॉफिट को मैक्सिम करने के लिए मार्जल कॉस से कॉस निकाली गई और डिमांड फंक्शन को इन टू एक्स करके लिए निकाला गया अजर एक एक बाइप पर अजय तुम चेक करो तौ अच्छों का एट अपां थी आरहे एट अपां थी आरहे विए अंसर इसका एट अपां थी आरहे अजर आ पर पर प्रॉफिट को मैक्सिश कुए अजर आपको बोला था पर इस अपर शुन की लैंगवेज शुपोर्ज एट डिमांड फंक्शन इस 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 पिर मैंने बोला था वेयर एक्स तरो एक्स निकालने को बोला था मैंने है अध jos दूब्ल辉 ben दिए एक्स नौट एक्श-ड इस नौट है आपको थैस ब्स निकालना एक एर प्रॉफिट जी कि लिए यांपर पर फीड मैंक्सिमां हो उतनी योनिट्स पर जाके कंश्यूम्र सब पलिस निकालना था तो इसकी यह मैंने přजिश快श ग्रोला उन बोलो भाई एक आप करके देखो एक नहीं यह वाला कहा रहे हूं डिफ्रेंशेशन किया प्रॉफिट का डिफ्रेंशेशन करेंगे तब उसको जीडो से क्वेट करेंगे तब मिलेंगे एक की नमबर अपने कि एक और देरों पटापट से कीच के देखो हां एक और कर लेता है न वे एक होई गया एक प्रक्टिस के लिए और कर लो कि डिमांड फंक्शन लेख लो पीजी कोल स्टू 45 माइनस एक्स स्क्वाइड कि एक डिमांड फंक्शन हो गया इन में बाकी सेरा रफ कर देता हूं पहले वाला इसी की पैंट का जीडों ने देता है पता नहीं का अगा से कप्रल आते हैं यह यह पैंट है इसकूल की पैंट है इसकूल यूनिवाम लग रही है और ऐसी सेम पैंट ही मेरे पास कभी आद देखे याल आ रही है मुझे इस पैंट के अपनी यह देखो पैंट है यह पैंट का कपड़ाई अभी देखो अगली बार शेट बैटना में ले कोई सफी बन्यान गया हो चुकी है अच्छा जी दिवांड फंक्शन है उसके बाद आपका मार्जिल कॉस्ट है लिख ले ना 1 by 4 x square plus 6 ठीक है यह margin cost है और आपको बताना है इसमें consumer surplus at sales level x consumer surplus question mark at sales level x where profit is maximum तो देखो same question हो गया ना इसमेंड कॉस्टन हो गया था यह दिसकनेक्ट हो गया था यह यह demand function है यह margin cost है consumer surplus निकालना है उतनी इस लेविल पर जहां पर profit maximum है कि मार्जन कॉस्ट को इंटीगरेशन करो कॉस्ट निकालो और रिविन्यू निकालो रिविन्यू में से कॉस्ट माइनस परो profit निकालो कि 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 क क क क क क क क क श क क क क क झाल रही है 1 रही है तो— मैंक रोट में है एसमिय। एक्स की वैल्योट जाये है एक्स की वैल्योट इपरिम पूरूट 3 यह Ace बरांड रूट 3 की बैल्योट कर लेना फिलाइが, मैं इक्स की वाल्यू गई हो जाएगी प्रेप्पाइप 3.5 यूज़ कर रहे हैं तो रे बिढ्यी और कॉस्ट चेक कर लो बधार यूज掰掰 N.G.K.K. तूज और इसको इंटिग्रेट करके आपने ये निकाल दिया कॉस्ट प्रॉफट इज इस इकॉल जो रिविभिणियू माईनश सोस्ट 45 x-x तॉज पॉरी कॉस्ट अब इसको डिफ्रेंशेट किया, dp upon dx और यह x cube है, यह x cube है, तो इसका derivative यहाँ पर हो जाएगा 3x square और यह भी x cube का 3x square upon 12 minus 6 differentiation किया है, profit निकाल किया उसका, अब इसको ही पर रख रख रहते हैं, 0 के equal तो यह आपका cancel हो गया, 3 से 4, यह होगे, 4, 3, 12, और 1, minus के 13x square upon 4 और, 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 45 में से 6 minus करना भी कितने बचते हैं, 39, उदर जाके होगे, minus 39 तो minus minus cancel, 4, 13 से cancel तीन बार, x square आया 12, x आया 2 root 3, minus उन्हेने के जुरती नहीं, x की वाली नेगडित होगी नहीं, यह आ रहा है, x 2 root 3 इन दोनों को आड़ करके, कर लो, एक ही बात है, यह लो, यह हो जाएगा 12 और, minus 13x cube upon 12, यह कह रहे हो ना, और, minus 6x, minus के, आप कर लो, differentiation, 45x का 45, इसकी 2 power आगे, इसकी 3 power आगे, sorry, 39x square upon 12, और, minus 6, equal to 0, बात होगी है, एक ही बात आएगी, x आगे बताओ भी, इतना clear है, profit को maximum कैसे दिखाओगे, second derivative से, जैसे first derivative है ना, इसको दोबारा differentiate करने ना, तो, 45 का 0, इसका हो जाएगा, minus 6x, इसका हो जाएगा, minus 2x upon 4, और, 6 का 0, x की value, 2 root 3, बुट कर देना, यह minus के 12 root 3, और, यह minus के 4 root 3, 4 से 4 कट गया, यह minus का 13 root 3, यानि के negative आ रहा है, negative आना चाहिए बस, secondary बेटे, तो, profit maximum है, इतने units पर, 2 root 3 units, अब इस units पर आपको निकालने, अपना consumer surplus का, हो जाएगा, कि, तो, इसका integration, 0 से 2 root 3, minus, area of rectangle, rectangle के area और बता दो जाएगा, length को यह लूँगा, चलोंगा, breadth आप बता दो, P की value, यहां रखो ना, 45 minus 12, कितने हो गए, 33, इसको solve करना है, बता, यह आपका consumer surplus हो जाएगा, यहां पर export करके P निकालोगे न, यह point होगे न, यह point हो जाएगा, यह वह हो गया, जाएगा, चलो जी, वैसे तो almost हो गया, देख लेंगे निकाट सावर, differential equation स्कार्ट करें,